कैसा भी दौर आये लेकिन हम राहुल के साथ खड़े हैं कल भी खुल कर साथ खड़े थे आज भी खुल कर साथ खड़े हैं कैसा भी दौर आये लेकिन हम राहुल के साथ खड़े हैं दोस्तो भारत के लोकतंत्र के लिए एक मुश्किल लम्हा है याद करिए जब हाकिम की सनक की वज़ा से आप लाइनों में लग करके अपने पैसे बदलवाने के लिए बैंकों के साथियों से विनती कर रहे थे चरौरी मिन्नत कर रहे थे तब सबसे बड़ी आवाज बनके कौ अच्छा वापस ले ली गई याद करिए जब गबर सिंग टैक्स लगा करके छोटे ब्यापारियों को बरबात करने का सपना पाला था इस सरकार ने तो सबसे मजबूत आवाज बनके कौन बोल रहा था राहुल गांधी नतीजा क्या निकला हजारों करोन रुपे खर्च कर करके उनके पीछे ट्रोल आर्मी लगा दी गई उनकी इमेज खराब करने के लिए जितने तरीके अपना सकती थी भारती जनता पार्टी उसने अपनाया याद करिए याद करिए कि जब राफेल के मुद्दे पर राफेल में हुई लूट के खिलाफ एक अकेला शक्स पूरे पच्पन घंटे उन्हें एडी के आफिस में बिठा करके पूछ ताच की गई मेरे भाई उस शक्स ने क्या गुना किया क्या कुसूर है उनका उनका कुसूर इतना है कि जब देश में नफरते सर चड़ करके बोल रही थी तो उस शक्स ने कहा कि मैं भारत जोड़ने के एक शहीत पिता के बेटे हैं ये कुसूर है उनका ये कुसूर है उनका कि उनकी दादी ने इस देश की मिट्टी के लिए अपने खून का है के कhत्रा कुर्बान कर दिया ये कुसूर है उनका आज भारत जन्तपा़ पार्टी के लोग हाउस में खड़े होकर के सदन शुरू हुआ रहता था और खड़े होकर के राहुल गांदी माफी मांगो के नारे शुरू कर देते थे किस बात की माफी क्योंकि वो भारत जोड़ रहे हैं वो लोकतंत्र को बचाने की बात कर रहे हैं अरे भाजपाईयों माफी तो आपको मांगनी चाहिए 15 लाग के जूटे जुमल करने के लिए माफी मांगो 58 रूपय का पेट्रोल 100 रूपय का करने के लिए माफी मांगो हिंदू को मुसल्मान से लडाने के लिए माफी मांगो सिक को हिसाई से लडाने के लिए माफी मांगो माफी तो तुम मांगो और अगर तुम यह कहते हो कि राहुल गांधी ने विद भारत में पैदा होना तो पाप है पुर्धान मंत्री जी माफी तो आपको मांगनी चाहिए मैं आज प्रियंका दीदी को सुन रहा था मेरी आखों में आशू थे उनका भाशन सुन करके पिछले कुछ हबतों में दो बार मेरी पलके नम हुई पहली बार तब हुई जब हम संस मेरी आख में आशू थे मैं शायर हूँ तो मैं भाउख हूँrim शायद इसलिए मेरी आखहन नम हो जाती है ऐसे लमहों में आज जब प्रियंका जी बोल रही थी तो मैं उन्हें सुनकर नम हो गया ये ظुम है कि जलम को कहता हूँ साह जलम क्या जलम कर रहा हूँ मुझे मार दीजिए जो जखम बाटते हैं उन्हें जीस्त पे है हक मैं फूल बाटता हूँ मुझे मार दीजिए फिर उसके बाद हिंदुस्तान वालों फिर उसके बाद शहर में नाचेगा हू का शोर फिर उसके बाद शहर में नाचेगा हू का शोर मैं आखरी सदा हूँ मुझे मार दी जीए मेरे भाई इस देश के लोकतंत्र को बचाने की लिए जो सबसे बड़ी आवाज है इस देश के उसको मारने की उसको कुचलने की जो कोशिश है उसके खिलाफ आपको खड़ा तो हुना पड़ेगा आपको बोलना तो पड़ेगा मैं कभी कभी सोचता हूँ कि जब मैं मुँ दिखाऊंगा राजियू जी को हम क्या मुँ दिखाएंगे इंद्रा जी को कि उनके वारिस के साथ उनके घर के चश्मों चराग के साथ इस तरह की अपमान जनक बाते की जा रही है और देश खामोश बैठा है सवाल आप से है सवाल यहां बैठे वे लोगों से नहीं है सवाल आप से है जो आप कांग्रेस की महबबत में यहां आए हुए मैं आपको सलाम करता हूँ, मैं जानता हूँ आप राहुल गांदी जी से महबबत करते हैं, कांग्रेस पार्टी से महबबत करते हैं, प्रियंका जीदी के सम्मान में आए वे हैं, खड़गे साब के सम्मान में आए वे हैं, मैं जानता हूँ, वरना इस तप्ती दो पहरी में बुरत रखके रोजा रखकर के कौन परिशान होने के लिए आता आपको महबबत है पार्टी से लेकिन नया पाने की चाहत में पुराना छूट जाता है तुझे अपना हूं तो मुझसे जमाना रूट जाता है महबबत पढ़ने लिखने में बहुत आसान है लेकिन महबबत को निभाने में पसीना छूट जाता है मैं जानता हूँ कि आप पसीने के बीच भी आप तप्ती दोपहरी के बीच भी यहाँ बैठे हैं क्यूँ क्योंकि आपके मन में पीडा है आप देख रहें कि लोकतंत्र को किस तरह से कुछला जा रहा है मेरे भाई ये एक मुश्किल वक्त है मैं इस मंच पर खड़ा हो करके गांधी समाधी के इस मंच पर खड़ा हो करके पूरे देश का आवाहन करता हूँ कि अब समय राहुल गांधी के सत्याग्रा का नहीं है अब राहुल गांधी जी से आगे बढ़कर के देश के एक एक व्यक्ति के उपर बात आ गई है एक ऐसी आवाज जो आप के लिए संसत में बोल रही थी कुसूर क्या था उन्होंने प्रधान मंत्री जी के भरस्टाचारी मित्रों के खिलाफ आवाज उठाई उन्होंने पूछा कि बीस हजार करोन रुपया कहां से आया अडानी की कमपनियों में उन्होंने पूछा कि नीरो मोदी ने ललित मोदी ने मेहुल चौकसी ने जो इस देश को लूटा है उसका जवाब प्रधान मंत्री जी को देना पड़ेगा अगर प्रधान मंत्री जी इतना कहने से आप राहुल गांधी जी की सदस्ता ले लेंगे तो हम तमाम सांसत तयार हैं ले लीजे हमारी सदस्ता लेकिन हम रुकने वाले नहीं हैं हम जुकने वाले नहीं हैं हम मुसलसल बोलते रहेंगे मैं हिंदुस्तान के लोगों से कहना चाहता हूँ कि हमने सहराओं में हासिल किया आसानी से तुम समंदर में भी रहकर न मिले पानी से ये सियासत के दिये सब के हवाले न करो मुल्क बिक जाता है एक शक्स की नादानी से इस शक्स की नादानी से देश बिक रहा है लोकतंत्र मटिया मेट हो रहा है संविधान को कुछला जा रहा है और वो आखरी सदा जो साथ फरवरी को गूंजी थी पारलियमेंट में उसको भी खामोश करने के लिए उसे संसत से निकाल दिया गया है मैं देश से कहना चाहता हूँ कि उन्होंने रहुल गांदी जी को संसत से निकाल दिया है देश सुने इस बात को के नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार ने सामदाम दंड भेद इस्तेमाल करके रहुल गांदी को संसत से निकाल दिया है अब देश के उपर फैसला है उन्होंन इस हुकूमत की तानशाही में कितनी ताकत है अगर कॉंग्रेस का एक एक कारकरता जो अपने घरों पर कहीं बैठा हुआ है मैं उससे भी आवान कर रहा हूं कि राहुल गांधी से बढ़ करके ये मसला इस देश के लोकतंत्र तक आ गया है इसे बचाईए और राहुल जी शाय है और वो ये है कि इस मुश्किल वक्त में हमें राहुल जी से ये कहना है कि लहु में भीगे तमाम मौसम गवाही देंगे कि तुम खड़े थे एक आखरी नजब सुना करके मैं आपसे विदा लूँगा कि लहु में भीगे तमाम मौसम गवाही देंगे कि तुम खड़े थ सहर का सूरज गवाही देगा कि जब अंधेरों की कोक से निकलने वाले ये सोचते थे कि कोई जुगनू बचा नहीं है तो तुम खड़े थे तुम खड़े थे तुम्हारी आँखों के ताक्चों में जलती मशालों ने नई मनाजिल हमें दिखाई तुम्हारे भाई तुम्हारी बहने तुम्हारी माएं तुम्हारी मिट्टी का जर्रा जर्रा गवाही देगा कि तुम खड़े थे हमारी धर्थी के जिसम से जब हवस के मारे ये सोचते थे कि सियाह जोंकों की तरह चिम्टे तो तुम खड़े थे तुम्हारी हिम्मत तुम्हारी अजमत और इस तकामत तो वो हिमाले है कि जिसकी चोटी तलक पहुँचना ना पहले बस में रहा किसी के ना आने वाले दिनों में होगा सो आने वाली तमाम नसलें गवाही देंगी कि तुम खड़े थे कि तुम खड़े थे हम तमाम लोग, मैंने कहा ना बहुत सारे लोग यहां बरत रख करके आवे हैं, मैं रोजे से हूँ, हम तमाम लोग इस देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए, राहुल गांधी जी के साथ हलल एलान खड़े हैं, खड़े रहेंगे, और एक एक सांस तक उनके साथ खड़े रह यह हमारा राहुल गांधी जी से वादा है, जिसे ख़ौफ नहीं है मुरजाने का, हम उस गुल के साथ खड़े हैं, कैसा भी दौर आए लेकिन हम राहुल के साथ खड़े हैं, कल भी खुल कर साथ खड़े थे, आज भी खुल कर साथ खड़े हैं, कैसा भी दौर आए लेकिन हम राहुल के साथ खड़े हैं